Welcome to the YouTube channel Graphically. जैसा कि हम लोग एसी CIRCUIT के बारे में पढ़ रहे थे, तो हमने अभी एल आर CIRCUIT के बारे में पढ़ा। अब उसी को आगे कंटिन्यू करते हैं। आगे आपका CIRCUIT है एल सी CIRCUIT। एल सी CIRCUIT है तो यहाँ पर क्या क्या होगा, एक आपकी कॉयल होगी और एक आपका इसी में कैपेसिटर जुड़ा होगा और यहाँ पर हम इसे एसी सप्लाई जो है प्रोवाइड कर रहे हैं। ये हो गया आपका कैपेसिटर और ये है आपका इंडक्टर। अब देखिए, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, आप जो यहाँ पर सप्लाई वोल्टेज देंगे V equals to V naught sine omega T, तो यहाँ पर क्या होगा, ये वोल्टेज इन दोनों पार्ट्स में बढ़ जाएगा। मतलब मान लीजिए यहाँ पर कुछ वी एल आ रहा है वोल्टेज और यहाँ पर वी सी आ रहा है, तो V L plus V C is equals to हो जाएगा आपका जो आपने सप्लाई दिया है। अब यहाँ पर देखिए करंट जो होगा, करंट तो सभी कंपोनेंट में सेम जाएगा। यहाँ पर भी आपके जो इंडक्टर में जो करंट होगा वही सेम आपका कैपेसिटर में करंट होगा। तो यहाँ पर अ, हमें जो फेज़ डायग्राम पहले से पता है, हम उसको देखते हैं क्या था। देखिए, जब आपका इंडक्टर यूज़ होता है तो आपका जो वोल्टेज था करंट से लीड कर रहा होता है। यहाँ पर वोल्टेज था और यहाँ पर करंट आपका हो गया। तो यहाँ पर देखिए इसका वोल्टेज हमने वी एल से शो किया है और करंट हमने आई से शो किया है, जो कि सभी में जितना फ्लो हो रहा है। और दूसरा आपने जो कैपेसिटर देखा था, तो कैपेसिटर में क्या था, जो वोल्टेज होता है वो करंट से लैग कर रहा होता है। तो यहाँ पर अगर आई है तो यहाँ पर आपका वोल्टेज हो जाएगा, ये वी सी से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अब हमें फेजर डायग्राम मिल गया। अब इससे, इसकी हेल्प से हम इसमें कितना कितना आपका वोल्टेज आ रहा है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं और भी आगे जो सारे टर्म्स होते हैं उनको कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, पहले जो आपका रेफरेंस है आई हमने माना हुआ है, इसको एक तरफ इस तरफ बना लिया हमने। अब देखिए वी एल जो है आपका ये एबव जा रहा है और वी सी जो है ये आपका बिलो है। तो जैसा कि आप देख रहे हो, यहाँ पर जब बात आएगी रिजल्टेंट की, कि यहाँ पर एक वोल्टेज आपका इस डायरेक्शन में है, एक वोल्टेज इस डायरेक्शन में है, तो इसका रिजल्टेंट जो होगा वो बड़े वाले के डायरेक्शन में होगा। मान लीजिए पहले जब वी एल आपका बड़ा है वी सी से, तो जो रिजल्टेंट बनेगा वो इसी डायरेक्शन में बनेगा आपका, ये हो जाएगा resultant V L plus V C, ठीक। और दूसरा जो है यहाँ पर अगर वी एल जो है आपके वी सी से छोटा है तो कुछ इस तरह का बनेगा वी और आई, और दोनों की कंडीशन में आप देख रहे हो कि एंगल जो है फेज एंगल वो 90 डिग्री है, ठीक। और यहाँ पर अगर आप इसका मैग्नीट्यूड देखना चाहो तो मैग्नीट्यूड आप डायरेक्टली यहाँ से देख सकते हैं, जो आपका फॉर्मूला था V one square plus V two square plus में two V one V two cos theta. तो यहाँ पर कॉस थीटा की वैल्यू क्या है, यहाँ पर देखिए दोनों के जो आपके वेक्टर हैं वी और वी एल और वी सी, दोनों के बीच का एंगल 180 डिग्री है, तो कॉस 180 डिग्री की वैल्यू कितना हो जाती है माइनस वन, मतलब V one minus V two, same as जो आपका यहाँ पर जो आप वेक्टर में जैसे यहाँ पर वेक्टर डायरेक्शन में लिखोगे तो यहाँ पर आपको ये लिखना है। तो ये हो जाएगा आपका V L minus V C, ये हो जाएगा मैग्नीट्यूड जो रिजल्टेंट होगा इस कंडीशन में जब वी एल बड़ा हो।
और दूसरी कंडीशन है जब वी एल छोटा हो तो जो मैग्नीट्यूड आएगा आपके रिजल्टेंट का वो हो जाएगा V C minus V L. अब अगली देखिए कंडीशन और भी बन सकती है। अब ये ज़रूरी तो नहीं कि वी एल आपका वी सी से बड़ा हो या वी एल वी सी से छोटा हो, सकता है कि दोनों बराबर हों। तो जब दोनों बराबर होंगे तो जो आपका रिजल्टेंट आ जाएगा वी एल बराबर जब वी सी होगा तो जो रिजल्टेंट आ जाएगा वो हो जाएगा ज़ीरो। इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं रेजोनेंस। ठीक, ये जो आपकी कंडीशन बनती है इसको बोलते हैं रेजोनेंस। अब देखिए आपका यहाँ पर हमने वोल्टेज के लिए कैलकुलेशन कर लिया। अब यहाँ पर कैलकुलेशन कर लेते हैं करंट के बारे में या जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा, जैसे कि हम यहाँ पर इसको इम्पेडेंस के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर देखिए पहला जब हम यहाँ पे पता करते थे, जैसे यहाँ पर इसका रेजिस्टेंस कितना होता तो इसको हम लोग बोलते थे इंडक्टिव रिएक्टेंस, और यहाँ पर जो रेजिस्टेंस जनरेट होता था उसको बोलते थे कैपेसिटिव रिएक्टेंस। तो जो आपका इंडक्टिव रिएक्टेंस होता है एक्स एल से अगर हम इसको रिप्रेजेंट करें तो एक्स एल की वैल्यू होती थी ओमेगा एल, इसको हमने पहले पढ़ा हुआ है कि किस तरह से ये आया है। और सेम है जो आपका यहाँ पर कैपेसिटिव रिएक्टेंस जो जनरेट होता था उसकी वैल्यू थी वन अपान में ओमेगा सी, ओमेगा जो है एंगुलर वेलोसिटी, और जो सी है ये आपका था कैपेसिटर, कैपेसिटेंस था। अब देखिए यहाँ से हम पहले पता करते हैं जो इसका इम्पीडेंस होगा, मतलब जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा इस CRICKET का, एलसी CRICKET का। तो यहाँ पर हम इसी को ले लेते हैं पहले, जो आपका वी एल जब वी सी से बड़ा है तो यहाँ पर देखिए जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा, इम्पीडेंस होगा, उसको जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, और करंट सब जगह सेम फ्लो हो रहा है, मतलब V is equals to I R लिखते हैं, तो आई इंटू जेड लिख दिया हमने। और वी एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, I into X L, I into omega L, और वी सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, I divided by omega C. तो आप जेड की वैल्यू निकालोगे, आएगा ओमेगा एल माइनस में ओमेगा सी, या फिर आप इसको इस तरह से लिख सकते हो X L minus X C. ये आ गया आपका इम्पीडेंस आ गया। सेम एज इस कंडीशन के लिए निकालोगे तो यहाँ पर हो जाएगा X C minus X L, और यहाँ पर आप देखोगे जब रेजोनेंस की कंडीशन होगी तो वहाँ पर इम्पीडेंस जो है आपका वो ज़ीरो हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए हमने जो आपका वोल्टेज था उसको फाइंड आउट कर लिया, इम्पीडेंस यानी कि रेजिस्टेंस जो था उसको फाइंड आउट कर लिया। करंट को कैसे करेंगे, तो करंट का जैसे हमारे पास फॉर्मूला है V equals to I R होता है, यहाँ पर हमें वी भी पता है और आर भी पता है, तो बस अगर we by are divide कर दें तो वो आई की वैल्यू आ जाएगी, मतलब जेड है। अगर हम we by Z कर दें तो हमें करंट की वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ तक आपका क्लियर हो जाता है पूरा एल सी CRICKET. अब देखिए दूसरा एक और एंगल भी बचता है, फेज़ एंगल, जैसा कि हो ही गया है। यहाँ पर आप देखेंगे जो एंगल बनेगा वो 90 डिग्री का बनेगा। तो यहाँ पर अगर आप वेक्टर से ही देखना चाहें टैन फाई क्या हो जाएगा, तो देखिए जिससे आप निकालना चाहें, किससे आप निकाल रहे हैं, यहाँ से आप देखेंगे टेन फाई की वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो, आप फाई की वैल्यू कहेंगे 90 डिग्री। यहाँ पर आपका जो रिजल्टेंट वोल्टेज है और करंट है दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री है, तो फेज़ डिफरेंस हो गया। यहाँ पर हो जाएगा आपका फेज़ डिफरेंस 90 डिग्री और यहाँ पर इसका हो जाएगा फेजर डायग्राम। अब इसके बाद इसमें एक आखिरी बचता है आपका सी आर CRICKET, उसको देख लेते हैं।
C R circuit. तो यहाँ पर पहले आपका कैपेसिटर ऐड हो जाएगा और फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस ऐड हो गया और यहाँ पर आपने एक जो आपका वोल्टेज है जो यहाँ पर आप प्रोवाइड कर रहे हैं, ये हो गया V is equals to V naught sine omega T और करंट दोनों में सेम जाएगा। यहाँ पर हम मान ले रहे हैं आई और दोनों पर जो वोल्टेज होगा उनका सम इसके बराबर होगा। तो वी सी यहाँ पर मान लें कुछ वोल्टेज आ रहा है और यहाँ पर वी आर आ रहा है। पहले इनका फेज डायग्राम देख लेते हैं, जैसे कि जैसा आपका यहाँ पर आर पर रेजिस्टेंस के लिए जो आपका फेज डायग्राम होता था वो दोनों देखिए सेम फेज में होते थे, आपका करंट भी और आपका वोल्टेज भी, ठीक है। और कैपेसिटर के केस में क्या होता था, जो आपका वोल्टेज है वो करंट से लैग कर रहा होता है, मतलब करंट कुछ इस डायरेक्शन में है तो वोल्टेज आपका इस डायरेक्शन में है, या आप वी सी से इसको रिप्रेजेंट कर दिया हमने। फिर अब इसका जो रिजल्टेंट वोल्टेज बनेगा उसको फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पर इसको हम बना लेते हैं सेपरेट, ये हो गया आई, यहाँ पर हो गया वी आर और इधर है आपका वी सी। तो यहाँ पर आप देखिए एक वेक्टर इस डायरेक्शन में है, एक वेक्टर इस डायरेक्शन में है, तो इसका जो रिजल्टेंट वेक्टर बनेगा वो किस डायरेक्शन में होगा, ये कुछ होगा आपका इस डायरेक्शन में होगा, ये आपका वी हो गया। अब इसको निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जैसा हमने वेक्टर्स हम देखा था तो यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल है तो v is equals to हो जाएगा वी आर का स्क्वायर प्लस में वी सी का स्क्वायर और ये अंडर रूट में, ठीक। और दूसरा यहाँ पर जब आप इसकी वैल्यू, करंट की वैल्यू निकालेंगे या इम्पीडेंस की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पर देखिए वी आर था तो यहाँ पर जो रेजिस्टेंस काम करता है वो आर ही होता है और यहाँ पर आ जाता है कैपेसिटिव रिएक्टेंस, तो यहाँ पर ये वैल्यू हो जाती है X C is equals to में वन अपॉन में ओमेगा सी। तो यहाँ पर जैसे आप वैल्यू रखेंगे तो जो आपका इम्पीडेंस आएगा वो आएगा आर स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर। यहाँ से देखिए आपका आ गया इम्पीडेंस और ये आ गया वोल्टेज, यहाँ से आप करंट फाइंड आउट कर सकते हैं दोनों की वैल्यू से। अब यहाँ पे हमें पता करना है कि जो फेज़ एंगल होगा वो क्या होगा। मान लीजिए हम फेज़ एंगल यहाँ से निकाल रहे हैं, इसको रेफरेंस मानकर ये फाई है, तो टेन फाई बराबर क्या लिखेंगे, जिससे आप निकाल रहे हैं उसको नीचे लिखेंगे, बाकी वैल्यू को ऊपर लिखेंगे। वी सी हो गया इधर, ठीक। और यहाँ पर देखिए वी आर की वैल्यू क्या होती है, आई आर हो जाएगी, I R, V is equals to होता है करंट इनटू रेजिस्टेंस, तो यहाँ पर सिंपली हमने वही किया और यहाँ पर वी सी बराबर हो जाएगा I into X C, I into X C, I से आई कट गया आपका, बचा कितना X C divided by R, या फिर आप एक्स सी की वैल्यू रख देंगे तो आ जाएगा वन अपॉन में ओमेगा सी आर, ये आ गई आपकी टेन फाई की वैल्यू, या इस तरह से भी लिख सकते हो आप tan inverse omega C R, ये आ गया फेज़ एंगल। तो ये हो गया आपका फेज़ एंगल और ये जो है आपका ये फेज़ डायग्राम बन गया और यहाँ पर आपको सभी वैल्यूज़ भी मिल गई। ये हो गया आपका सी आर CIRCUIT कंप्लीट। और देखिए एक टर्म आप यहाँ पे और भी पूछा जाता है, एक्टिव पावर और रिएक्टिव पावर।
एक्टिव पावर और रिएक्टिव पावर, और इन्हीं से रिलेटेड फैक्टर्स हैं, एक्टिव फैक्टर और है आपका एक रिएक्टिव फैक्टर। ये क्या होते हैं, देखिए यहाँ पर कुछ भी नहीं है। जो आपका एक्टिव फैक्टर होता है, ये आप कॉस फाई की जो वैल्यू आती है उसको बोलते हैं एक्टिव फैक्टर, ठीक। और जो रिएक्टिव फैक्टर होता है, ये जो आपके साइन फाई की वैल्यू आती है इसको बोलते हैं आपका रिएक्टिव फैक्टर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं रिएक्टिव फैक्टर और एक्टिव फैक्टर का जो रेशियो होगा वो आपका फेज़ एंगल होगा। तो यहाँ से देखिए आपको टेन फाई की वैल्यू पता है, आप यहाँ से कॉस फाई भी निकाल सकते हो, साइन फाई भी निकाल सकते हो, और सेम एज यहाँ से भी आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ से ही निकाल लेते हैं। यहाँ पर देखिए कॉस फाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये आपका हो जाएगा बेस और ये हो जाएगा हाइपोटेनुअस। तो यहाँ पर हो गया आपका बेस है V R divided by V हो गया। यहाँ पर आप इसको सिंपली कुछ इस तरह से भी लिख सकते हो, चाहे आर बाई जेड लिख सकते हो, V R is equals to I R लिख दो और वी बराबर हो जाएगा आपका I Z. तो ये भी बन गया, आप लिख सकते हैं कॉस फाई की वैल्यू इतना, और साइन फाई की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा नॉर्मल डिवाइडेड बाई आपका हाइपोटेनुअस। ये देखिए इसका नॉर्मल, ये आपके वी सी की इक्वल हो जाएगा, ट्रायंगल के बेस पर आप समझिए कैसे निकल रहा है ये। और ये हो गया आपका V C divided by V. यहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं वन अपॉन में जेड ओमेगा सी, ये आ जाएगा साइन फाई की वैल्यू। अब यहाँ पर देख लेते हैं पावर क्या है, एक्टिव पावर और रिएक्टिव पावर। देखिए सिंपली जो फार्मूला होता है पावर के लिए, पी is equals to आप वी आई लिखते हैं, तो बस आपको एक्टिव फैक्टर से अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो एक्टिव पावर आ जाएगी, अगर रिएक्टिव फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो रिएक्टिव पावर आ जाएगी। तो एक्टिव पावर की अगर बात करें तो ये हो जाएगा, एक्टिव इधर लिख देते हैं, ये हो गया एक्टिव, ये हो गया वी आई और कॉस फाई की वैल्यू यहाँ पर आ गई आपकी आर बाई जेड, ये हो जाएगी एक्टिव पावर, ठीक। और अगर आप यहाँ पर रिएक्टिव पावर निकालना चाहते हैं तो ये हो जाएगी वी आई और साइन फाई का आपका मल्टीपल, यहाँ पर साइन फाई की वैल्यू आप रख सकते हैं। तो ये होते हैं आपके दो टर्म्स, और ये आप किसी भी CIRCUIT में निकाल सकते हैं। जैसे हमने देखिए जब एल आर CIRCUIT में पढ़ा था तो एल आर CIRCUIT में आपका जो कॉस फाई आ रहा था, सॉरी टेन फाई जो आ रहा था, यहाँ पर देखिए किस तरह का आपका फेज डायग्राम बन रहा था। अगर यहाँ पर आप एल आर CIRCUIT यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर जो है आपका ये मान लीजिए करंट था और रेजिस्टेंस के लिए आपका इसी डायरेक्शन में बनता है, तो ये we are हो गया, और एल के लिए जो वोल्टेज होता है वो लीड कर रहा होता है करंट से, तो कुछ ही डायरेक्शन में वी एल बन गया, और आपका इधर जो जाता था ये हो जाता था रिजल्टेंट वोल्टेज। अब यहाँ से आप फाइंड आउट कर सकते हैं आपके कॉस फाई की वैल्यू और साइन फाई की वैल्यू, ठीक। तो इधर से आप निकाल लोगे एक्टिव पावर रिएक्टिव पावर, और सेम है जो आपका बन जाएगा एल सी CIRCUIT, तो एल सी CIRCUIT में क्या हो जाएगा, कुछ इस तरह से बन रहा था आपका, ये करंट था और ये रिजल्टेंट वोल्टेज आ रहा था V L minus V C के बराबर। तो यहाँ पर आप देखो एंगल जो है 90 डिग्री का बन रहा है, तो यहीं से आप निकाल सकते हैं साइन नाइन, साइन जो आपका फाई की वैल्यू आ जाएगी, मतलब साइन 90, साइन 90 की वैल्यू ज़ीरो, कॉस फाई की वैल्यू हो जाएगी, सॉरी साइन 90 की वैल्यू आ जाएगी वन, साइन 90 थीटा की वैल्यू होती है वन और कॉस 90 की वैल्यू हो जाती है ज़ीरो। तो यहाँ से आप देखोगे तो जो एक्टिव पावर हो जाएगी एल सी CIRCUIT के लिए वो तो हो जाएगी, यहाँ पर एक्टिव पावर जब आप निकालते हो तो वो लिख देते हो कॉस फाई के मल्टीपल में, तो एक्टिव पावर यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगी एल सी CIRCUIT के लिए, और रिएक्टिव पावर जो हो जाएगी ये डायरेक्टली we और आई का मल्टीपल हो जाएगा। तो आज का ये वीडियो यहाँ पर एंड करेंगे और इसके नेक्स्ट वीडियो में जो आपका एल सी आर CIRCUIT है उसके बारे में पढ़ेंगे।